हेलो गाइज वेलकम वेर यूट्यूब चैनल आज का टॉपिक है दोस्तों उससे बले मैं आपको बता दू कि हमारी यूट्यूब चैनल मेशीन लर्निंग चैनल रही है अब बात करते हैं कि इस बार इस वीडियो में हम किस चीज़ के बारे में बात करने जा रहे हैं कि हम जो बोल रहे हैं उसे हम टेक्स फॉर्म में कैसे कनवर्ट कर सकते हैं जैसे कि हमने देखा होगा कि हम बहुत सारी जगह पर देखते हैं कि हम वाइस पर सर्च करते हैं और वो और में हमारे सामने आ जाता है वो क्या होता है speech recognition इससे करता है हमारी आवाज किसमे convert हो जाती है text with the help of हमारे computer program आज मैं आपको वो ही एक amazing सा project बताने जा रहा हूँ दोस्तों उसे बहले मैं आपको बता दूँ इस project को बनाने में मेरी सच में हवा टाइट होई इस इसके जों से कह सकते हैं जों जों से modules होते हैं उसको install करने में मुझे इसनी problem हुई कि क्या बता हूँ पहले बताता हूँ इस को install करने के लिए आपको दो modules की जरूरत होगी पहला speech recognition जो कि सबसे important और जूसरा पाइट आडियो यहां से पाइट आडियो ठीक है और मैं आपको एक और दो पता हूँ यह आपके computer में पाइट और यह पहली बार में इंस्टॉल हो जबता है ना दोस्तों मैं आपको बताता हूँ आपसे ज्यादा लखी person कोई नहीं होगा सच में कोई नहीं होगा मुझे आदा घंटा लग गया उसे इंस्टॉल करने में तेक्स बुक में मत लिखना इसे एक मांट प्रॉंक्टर पर लिखना और उसके बाद एंटर कर देना वह ऑटमाटिकली इंस्टॉल हो जगा और उसके बाद क्या करना है यदि आपका बहुत जाद लखी हो तो आपने क्या सब्सक्राइब शक्राइब रिखना है जििए तो आपको बताता हूं एक है को नश्राइब कर बता देते हूं आपको स्क्रीन पर शो जाएगा आपको अपनी कंप्यटर में एंटर करना है उससे क्या होगा चैश्टों वंडिना इशक्ष में शुरूगते हैं बीकॉस मैं पहले सी बहुत ज़दा frustrated हो चुका हूँ इस project के का रहा हूँ अब बिने time is कि इस project को मैं पहले एक्सप्रेंज दा देता हूँ फिर हम क्या करेंगे इसे demonstrate करेंगे सरसे पहले मैंने क्या किया import कर लिया वही speech recognition की library को और उसको एक nickname दे दिया sr ताकि मुझे एकना बड़ा नाम ना लिखा परे speech recognition क्या उसके बाद मैंने क्या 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 एक variable क्रेट किया और आर के अंदर मैंने sr को call किया और उसके अंदर लिख दिया यह रिकरगनाइजर उसके अंदर ही कोई function है उसके बाद मैंने क्या इसको रिनेम कर दिया सोर्स के नाम से इसके बाद मैंने कर दिया प्रेंट इनिशलाइजर बिगार जब हम प्रोग्राम को रन करेंगे हमें पता बिता होना चाहिए कि अंदर हमारा प्रोग्राम है वो रन हो चुका है अब हम बोल सकते हैं इसलिए मैंने यहां पर लिख दिया इनिशलाइज आप कुछ भी लिख सकते हैं आगे मैंने क्या लिखा मैंने आडियो वन नाम का एक वरियेबल क्रेट किया उसमें लिख दिया आ डॉट रिकॉर्ड सोर्स सोर्स वह हो गया जो कि हमारे माइक्रोफोन से इंपुट आ रही है और डियूरेशन में रख दिया कि कितने टाइम तक की आवाज आए तो उसके बाद यह स्टार्ट हो जाए अपनी प्रोसेसिंग करनी बहुत नहीं तो यदि मैं डियूरेशन को बढ़ा जिता हूं तो इसको बहुत ज़दा प्रोसेसिंग बहुत जा जाइए हूं एक तरह से टरह कर रहे तक है वाहने व बाइप को तरह से तरहometer आ थिम यहां पर ईकी आपैया के युशुआ कर एकativa करें डै लिए बहुत कर रहें है जो झे यहां मैच्राली माइक्रोफोन से एंपूट हो रही है वह हमारा गोगल एप़ी ईसे कर रहा है ठीक करके text form में convert कर रहा है ठीक है और उसके बाद हमने क्या किया query one is equal to query one dot lower lower इसलिए क्योंकि मैं चाहता हूँ कि वो short form में हो या फिर सारे जितने भी words हो वो small letters में चाहें आप कोई से delete भी कर सकते हैं उससे कोई फ्रेट भी करता हूँ यह मैं इसे delete कर देता हूँ इससे कोई फ्रेट कर देता हूँ इससे save देता हूँ उसके बाद मैं लिग दिया print query one कि ताकि हमें text form में show था हो जाए कि हमने क्या लिखा है क्या बोला तस्वाई और उस लिए सही तरह work किया है और बिना time waste कि सबसे ज्यादा में जिन काम काम जा रहे हैं वो क्या है कामारा demonstration ठीक है मैंने क्या किया select all किया और मैंने इसे enter करके run कर दिया इनिशियलाइज हो चुका है hello my name is Ajay देखते हैं कि यह रेक्रगराइज कर पाता है यह यह देख सकते हो यहां पर लिखा आ गया hello my name is Ajay तोस्तों इस तरह आप अपने सब्सक्राइब नहीं क्या है आप स्मीच रेकरगराइज सिस्टम को with the help of python बना सकते हैं within कितने को लाइन का कोड़ है यह सैल लाइन को कोड़ है सैल लाइन के कोड में आप इस सब को बना सकते जो आप अभी तक अके लिए यूट्यूब वगरा पर सर्च करने के लिए फिर गूगल की शुरुआत है मिशीन लगी आने वाली वीडियो में मैं आपको इसको स्क्राइच से बनाना से पांगा उसकी आप चैन्ता मत करो यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया ना मैं सच में करता हूं अभी पास करो और जल्दी से सब्सक्राइब बटन दबाओ अभी कि अभी और लाइक जुरूर बताना कि इस जो से ये प्रोजेक्ट है इसमें बहुत जादा मेरा दिमाग करते हैं ठीक है और आगे मैं आपको और किया बताओं कि आप अब इसे ट्राइब कर सकते हैं इस कोड को और इसके साथ बहुत सारे प्रोजेक्ट को क्रिए कर सकते हैं आने वाले वीडियो में और भी बहुत ज़्यादा अमेजिक चीजर ले आने बाला हूं और फाइनली एक में आपको गूगल असिस्टेंट होता है वैसे ही एक डेक्स्टॉप असिस्टेंट बना के लिखाऊं बढ है